उत्तर प्रदेश के चुनाव में दो सीटें पाती है, पश्चिम बंगाल में शून्य पाती है, दिल्ली के विधानसभा चुनाव 2015 में शून्य आता है, 2020 में शून्य आता है। भारत अखंड है, आप उसको जोड़ने निकले हैं, ये अपने आप में दिखाता है कि आप सपने देखते हैं, दिन में भी देखते हैं। आप मुझे कह के दिखाएं, मुस्लिम लड़के मस्जिद में लड़कियां छेड़ने जाते हैं। लीडर ने कहा जारकीहोली जी ने हिंदू गंदा शब्द है। राहुल गांधी में हिम्मत होगी एक बार कहें मुस्लिम गंदा शब्द है? नहीं बोल की बात करते राहुल गांधी को कोई चपरासी की नौकरी ना दे, आपने अध्यक्ष बना दिया, उपाध्यक्ष बना दिया।
ऊपर नहीं दो दो ऊपर डिबेट करते हो आप लोग।
छोटे दंगल का सबसे अच्छा खिलाड़ी, चाहे वो ममता बनर्जी हो, अरविंद केजरीवाल हो, राहुल गांधी हो, अखिलेश यादव हो या कोई और हो, बड़े दंगल में आता है। 2014 और 2019 के चुनाव में जब आता है तो ये बहुत हल्का खिलाड़ी लगता है। और इसीलिए हमने देखा है किस तरह से कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से अपना सबसे खराब प्रदर्शन करती है, चाहे 14 हो चाहे 19 हो। उत्तर प्रदेश के चुनाव में दो सीटें पाती है, पश्चिम बंगाल में शून्य पाती है, दिल्ली के विधानसभा चुनाव 2015 में शून्य आता है, 2020 में शून्य आता है। सबसे पहले तो राहुल गांधी को यह पता होना चाहिए भारत अखंड है और भारत अखंड रहेगा। आप उसको जोड़ने निकले हैं, ये अपने आप में दिखाता है कि आप सपने देखते हैं, दिन में भी देखते हैं। आप मुझे बताइए किस तरह का वक्तव्य है जब वो कहते हैं कि ये देश जो है तपस्वियों का है लेकिन पुजारियों का नहीं। उन्होंने कहा हिंदू लड़के लड़कियां छेड़ने मंदिर में जाते हैं, एक बार कह के दिखाएं मुस्लिम लड़के मस्जिद में लड़कियां छेड़ने जाते हैं। लड़कियां मस्जिद में कम आती हैं ये हमें पता है, लेकिन कह के दिखाएं। उन्होंने कहा, आ, इनके लीडर ने कहा जारकीहोली जी ने हिंदू गंदा शब्द है। राहुल गांधी में हिम्मत होगी एक बार कहें मुस्लिम गंदा शब्द है? नहीं बोल पाएंगे। इन्होंने हिंदू आतंकवाद का आविष्कार किया अपने हेडक्वार्टर में। मैं आज पूछना चाहता हूं, क्या एक बार हिम्मत है कह के दिखाएं इस्लामिक आतंकवाद होता है, आईसिस इस्लामिक स्टेट, लेकिन तब भी नहीं कहेंगे।
भारतीय जनता पार्टी से अकेले कोई जीत नहीं सकेगा और मिलजुल के ही सरकार बनानी पड़ेगी। 2024 ने हमेशा परसेप्शन बनाया उन्नीस सौ नवासी से, 1989-90 से जब से चंद्रशेखर की सरकार बनाई, कि देश में स्थिर स्टेबल सरकार कांग्रेस ही दे सकती है। लगातार पंचानवे में, छियानवे में देवगौड़ा इंद्र कुमार गुजराल की सरकार गिराई गई। उसके बाद फिर वाजपेयी जी की सरकार एक साल ज़्यादा नहीं चली। निन्यानवे में फिर वाजपेयी जी जब एनडीए का गठबंधन बना तो पाँच साल तमाम मुश्किल को झेलते हुए उन्होंने कोalition चलाया, बहुत सारे सिद्धांत अपनी bgp लागू नहीं कर पाई। नतीजा 2004 में हुआ, कांग्रेस को भरपूर मेजोरिटी मिली। और उस चुनाव की सबसे बड़ी खासियत ये थी कि मुसलमानों का एन ब्लॉक वोट 80 टू 85% आप निकाल के देख लीजिएगा, वो कांग्रेस को गया था। आज राहुल गांधी जी अपने राजनीतिक एजेंडे पे बहुत अच्छे से चल रहे हैं और कांग्रेस पार्टी सबको औकात भी दिखा रही है कि कोई अपने राज्य में जो भी छत्रप हो, लेकिन देश में अगर भारतीय जनता पार्टी के सामने कोई है तो वो कांग्रेस ही है। केरल से लेकर कन्याकुमारी तक हर राज्य में जिस तरह से समर्थन मिल रहा है और समर्थन अच्छा मिल रहा है, उसका मकसद एक ही है, ये भारत जोड़ो यात्रा नहीं, मुसलमान जोड़ो यात्रा है। और मार्क माई वर्ड, लगातार लाइन से स्टेटमेंट्स, लगातार लाइन से किसके किसके साथ चल रहे हैं, कैसे कैसे बयान आ रहे हैं, इन सबसे क्या प्रतीत हो रहा है कि देश भर में अगर मुसलमान छिटक के वोट देगा तो कांग्रेस कभी भी सौ का आंकड़ा नहीं पार करेगी, और देश भर में मुसलमान अगर एक तरफा वोट देगा तो कांग्रेस सवा सौ डेढ़ सौ का आंकड़ा पार करेगी, और न चाहते हुए भी ममता दीदी या बाकी लोग को कांग्रेस को समर्थन करना पड़ेगा।
अरे हम तो रोहन जी रोहन जी आप, आप इसका जवाब दीजिए। रोहन जी।
देखिए, जो मानसिकता है वो नहीं बदल सकती है। आज देश को हम जोड़ने की बात करें, इसमें भी हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, देश के लिए बात करें, सब लोग साथ में चल रहे हैं। हमने तो मोहन भागवत जी को भी बुलाया, ये बोल रहे हैं कि मुसलमान जोड़ो यात्रा है। तो ये मानसिकता, ये लॉजिक ही जिसके पास नहीं है। अब आप उनको राजनीतिक विशेषज्ञ बना के आपकी डिबेट में बिठाते हैं, अब इनको कहें क्या?
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
केरल से यात्रा शुरू होती है, ओपन बीफ पार्टी करने वाले को साथ में लेके चलते हैं।
बोल ही रहे हैं। आप बताइए कैसे मुस्लिम जोड़ो यात्रा है, बताइए देश को।
ठीक।
तमिलनाडु पहुंचती है, पादरी को तमिलनाडु पहुंचती है, उस पादरी के साथ चलते हैं जो कहता है कि भारत की भूमि अपवित्र है इसलिए मैं पैर नहीं रखता हूं, जूते पहन के चलता हूं, बहुत अच्छा है।
अंजना जी जो तस्वीरें बताइए उसके ऊपर बोलिए, उसके ऊपर बोलिए।
उसके बाद एक मिनट सुनते जाइए, अब अब अब, अब सहन शक्ति रखिए सुनने की। केरल तो बता दिया, तमिलनाडु बता दिया, महाराष्ट्र में वीर सावरकर का अपमान करते हैं, तमाम ऐसी लगातार बातें करते हैं।
ये तस्वीरें देख रहे हैं आपके बाजू में,
कर्नाटका पहुंचते हैं, कर्नाटका पहुंचते हैं, कर्नाटका पहुंचते हैं, हिंदू एक गंदा शब्द है।
तस्वीरें दिख रही है आपको
ये सब क्या डिटरमिन करता है? ये सब क्या डिटरमिन करता है?
क्या?
आप कहते हैं भारत जोड़ो यात्रा करने निकले हैं, पूरे पूरे रैली में आप कहते हैं मोहन भागवत को आपने इन्विटेशन दिया था, एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें आरएसएस को गाली न दी हो।
ठीक।
प्रोडक्ट डिफेक्टिव होता है ना अंजना जी, चाहे मीडिया पूरी जान लगा ले, चाहे पार्टी वाले रीलॉन्च कर लें, ये रॉकेट उड़ने वाला नहीं है।
आ गए वापस
कुछ तथ्यों के साथ बात करूंगा और सबसे पहले क्योंकि कहा गया कि gaurav bhatiya की नौकरी, तो यही फर्क है सोच में। भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता अपनी जान न्यौछावर कर देगा क्योंकि उसको नेतृत्व narendra modi जी में भरोसा है, अपनी विचारधारा में है।
नौकरी की
इनके यहाँ दिहाड़ी वाले प्रवक्ता लाते हैं, उनको एक कागज देते हैं, बताते हैं ग्यारह रुपए मिल जाएंगे और नौकरी की बात करते हैं, राहुल गांधी को कोई चपरासी की नौकरी ना दे, आपने अध्यक्ष बना दिया, उपाध्यक्ष बना दिया।
दो रुपए लिए, दो सौ रुपए करते हैं आप लोग।
इसलिए इस तरह की टिप्पणियां।
चपरा।